नमस्कार दोस्तू इस वीडियो में उत्र परदेश के चार एक्सप्रेसवे के बारे में जानेंगे तीन तो आपके चालू हो चुका है और एक बन रहा है कि टुटेल आपके चार एक्सप्रेसवे हो गया इन चारों एक्सप्रेसवे से सभी एक्जाम में एक नए एक उसन पिलिग्राम गुर्फ जोईन कर सकते हैं इसका पीडिएपस अपरी भीजन भी से कर सकते हैं तो आई देखते हैं पहला point कि पहला है यमना expressway जो यमना expressway है उत्तर सरकार ने जो है नुईडरा से आगरा तक बनाया है यमना expressway इसके लंबाई कितने है तो 165 किलोमेटर इसकी लंबाई है और जो यमना एक्सप्रेसवे है 6 लेंड की है 6 लेंड की यमना एक्सप्रेसवे है जो यमना एक्सप्रेसवे है इसका परिचालन 2012 से किया जा रहा है दोहेर बारह में किसकी सरकार थी उत्तर प्रदेश में तो अखलेस यादव की सरकार थी यह आपको हो गया पहला एक्सप्रेसवे दुसरा एक्सप्रेसवे है आगरा लखनवर एक्सप्रेसवे तो पहला एक्सप्रेसवे हो गया यह मुना एक्सप्रेसवे और दुसरा लखनावर को आगरा से तता पुनाय या मुना एक्सप्रेसवे द्वारा रास्टिय राजधानी नए दिल्ली से जोड़ने में से फलता प्राप्त हुई तो जो लगे कि नहीं कहां पर दिल्ली में ही एक तरीके से तो नुएडा से कहां पर है आगरा में है आगरा थे पहले एक्सप्रेस वे चो समझेंघने तो जो आगरा लखनावर एक्सप्रेस वे इसकी लमबाई कितना किलोमेटर ह। तो 302 km इसकी लंबाई है और जो आगरा expressway है यह भी आपके 6 लेन का expressway है यह भी आपके 6 लेन का expressway है और जो expressway है इसका निर्मान किसके दोवारा किया गया है यह पूछा जाता है बारबर एक्जाम में तो उत्तरपरदेश expressway और द्योगिक विकास प्रधिकरन इससे बोलते ह उत्तर परदेश एक्सप्रेसवेज इंडस्ट्रियल डवलपमेंट ऑथरोटी के दुबारा जो है एक्सप्रेसवेज का निर्मान किया गया है यह पूछा जाता है कि जो है एक्सप्रेसवेज बन रही उत्तर परदेश में उसका निर्मान कौन कर रहा है तो उत्तर परदेश एक्सप्रेसवेज और दोगिक विकास प्रधिकरन के द्वरा किया जा रहा है नेक्स पॉइंट है बरतमान परिद्रिस के बारे में देखिए तो इसमें है पुर्बांचल एक्सप्रेसवेज के बारे में बात किया गया है तो 16 नमंबर 2021 को परदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कर्बल खिरी जिला सुल्तानपूर में पुर्बांचल एक्सप्रेसवे का उडगाटन किया गया तो जो आपके पुर्बांचल एक्सप्रेसवे हैं उसके बारे में ध्यान रखना है कि ASTIL Authority of India Limited ने एक्सप्रेसवे के लिए 48,200 टन अस्टिल अपके दिया था मतलब आपूर्ति किया था पुर्वांचल एक्सप्रेसवे बरने में योगदान दिया था किसका विवदान है? ASTIL Authority of India का भी योगदान है उसने 48,200 टन अपके ASTIL अपूर्ति कराया था 22 2018 में प्रदार मंतरी द्वारा आजम गण में इस एक्सप्रेसवे के अधार सिला रखी गए थी तो जो इसके अधार सिला 2018 में रखा गया था और यह बनके कप तयार हो गया? तो 16 नमबर 2021 को आपके स्टार्ट हो गया प्रदार मंतरी के उटगाटन के बाद इसके बिसस्ता क्या है? तो जो इस एक्सप्रेसवे जो पुर्वांचल एक्सप्रेसवे है इसके लंबाई कितना है? तो 340.824 लगभग आपके 341 क्लिमेटर इसकी लंबाई है इसके साथ ही यह बरतमान में परिचालित, ओप्रेसनल देश का सबसे लंबाई एक्सप्रेसवे है तो आपसे पूछा जाएगा कि देश का सबसे जो लंबाई एक्सप्रेसवे कौन है? तो पुर्वांचल एक्सप्रेसवे है प्रवांचल एक्सप्रेस में लखनौर में लखनौर सुल्तारपुन रोड अस्थित चांद सराय गाउं से प्ररम्ब होता है तो कहां से प्ररम्ब होता है लखनौर सुल्तारपुन रोड अस्थित चांद सराय एक गाउं वहां से प्ररम्ब होता है और उसके बाद जो है गा गाजीपूर जिला में अस्ति थैख हैद्रिय गाउं वहाँ पर आपके समाप्थ होता है यह लखनावर से शुरू होता है, आपको आजानद रखना है और कहा तक है तो गाजीया बात तक जो पुर्वांचल एक्सप्रेसवे है उसका विस्तार है, यह एक्सप्रेसवे जो है लखनवर जनपत को गाजीपूर से जोडता है, पुर्वांचल एक्सप्रेसवे के मार्ग में आने बाले नो जिले, इससे नूट कीजिएगा, जो भी उत्रप्रदिस का एकजाम दीजिएगा, उनमें पूछा जाएगा, कि जो पुर्वांचल एक्सप्रेसवे है, कितने डिस जिस्टिक से होके उजरती है, और कौन-कौन जिस्टिक है उसके बारे में देख लिजी, तो पहला तो लखनवर है, दुसरा है बारा बंकी, अमेठी, सुल्तानपूर, अयोध्या, अंबेटकर नगर, आजयमगर, मौव और गाजीपूर, आपको याद रहेगा, अयोध्या अबेटकर नगर, आजयमगर, सुल्तानपूर, अमेठी, बारा बंकी, और जो पुर्वांचल एक्सप्रेसवे है, यह 6 लेन एक्सप्रेसवे है, और आगे हो सकता है, इसे 8 लेन किया भी जा सकता है, पुर्वांचल एक्सप्रेसवे को, पुर्वांचल एक्सप्रेसवे प हवाई पट्टी निर्मित की गई है और इस हवाई पट्टी पर भारतिय बायुसेना के लडाकु विमान अपात कालिन प्रस्थितियों में लेंड कर सकेंगे और यहां से उड़ान भी वर सकेंगे नेक्स्ट पॉइंट है कि लड़ाकू बिमानों की अपात कालिन लेंडिंग और टेक ओफ को सुगम बनाने के लिए एक्सप्रेसवे पर जोए तीन हवाई पटियों का निर्मान करने वाला उत्रप्रदेश जोए भरत का पहला राज है तीन हवाई पटियों का निर्मान करने वाला उत्रप्रदेश जोए भरत का पहला राज है । जो पहला पटि हй मस्ट मद आये तो नुवडा और जो आगरा एक्सप्रेसवे जिसे बोलते है . यमुनाए एक्सप्रेसवे तो पहला हो गया जो दूसरा हवाई पयला हो गया जो यो चोटा हवाई पटती कहां पर बन रहा है बनेगा तो गंगाए एक्सप्रसव मं ठीक है तो गंगा एक्सप्रसव उसके बारे मागे हम समझेंगे भी उसके बाद next है कि जो यमना एक्सप्रसवे, मत्रौवा के निकट एबं आगरा लखनावर एक्सप्रेसवे उन्नाव के निकट पर भी जो हवाई पट्टी का निर्मान किया गया है जो आपको हम बताया है उसी चीज को यहाँ पर लिखा भी गया है उसके बाद है कि जो पुरबांचल एक्सप्रेसवे के निर्मान की कुल लागत पर कंब्रेस निर्टो से बलकी रास्टीर, राजधानी से भी आ गरा लखनावर एक्सप्रेसवे तो एक तरीके से जो गाजी पूरे जो गाजी पूरे के आसपास के डिस्टिक है वहाँ से बहुत असानी से लोग जो है रोड के माधियम से दिल्ली पहुँच सकते हैं और वहाँ पर बताया गया है तो सबसे पहले आपको जो पुरवांचर एक्सप्रेस फे उससे बुझरना होगा उसके बाद लखनावर और जो आग्रा एक्सप्रेस फे उसका दिल्लिया पहुँच जाईगा उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि इससे परदेश के पुरवी हिस्से के आर्थिक विकास को बढ़ावा मिलेगा जो आपके उत्र परदेश है उसका पुरवी हिस्सा है वहाँ पर आपके विकास को बढ़ावा मिलेगा एक्सप्रेस्वे के माध्यम से यह मोल्ड एकस्प्रस्वे होने के कारण जो है या इंधन बचाएगा पर दूसन नियंत्रेम अधित करएगar शाथ ही दुरघटना होने के असार को भी आपके कम करड़ेगा एकस्प्रसबे एक इस एक स्प्रसबी के निर्मान के दौरान जो है टोटल आपके 60 लाग से अधिक मानव रोजगार दिवस्तों का सिर्जन हुआ है तो इतना आपको ध्यान में रखना है एक बार आपको सोट में यहां पर दियागा इसमें देख सकते हैं कि जो पुर्वांचर एक्सप्रेस वे लिखा गया पुर्वांचर एक्सप्रेस इसका बिस्तार कहां से कहां तक है तो लखनावर से गाजेपूर तक इसका बिस्तार है और इसकी लंबाई कितने है तो 341 किलोमेटर इसकी लंबाई है जो हवाई पट्टी कहां पर बनाया गया है तो लड़ाको बिमानों की अपात काली लेंडिंग और टेक अफ के लिए के निकड जो हवाई पट्टी का निर्मान किया गया है और देश का सबसे लंबाय expressway है इसके लंबाय कितने 341 किलो मीटर है और किसके द्वारा बनाया गया तो UPIDA के द्वारा बनाया गया इसका फूल फुर्म क्या होता है उत्तिर प्रदेश एक्सप्रेस्वेज ओध्योगिक विकास प्रधीकरण के द्वरा बनाया गया है तो इतना आपको दियान में रखना है नेक्स्ट पॉइंट है गंगा एक्सप्रेस्वे के बारे में जानिए तो जो गंगा एक्सप्रेस्वे है 18 दिसंबर 2021 को परधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने साहाज जहापूर उत्र परदेस में गंगा एक्सप्रेस्वे की अधार सिला रखी तो पहला परदेस न पूछा जागा कि जो गंगा एक्सप्रेस्वे इसके अधार सिला किसके द्वरा रखा गया तो परदानवंत्री मोदे की जी के द्वारा और कहां पर रखा गया तो उत्र परदेश के सहां जहापूर में रखा गया है जो गंगा एक्सप्रेस वे है उत्र परदेश को जो है यह उत्र परदेश है उत्र परदेश को जो है पच्छिम से पूरब क्यों जूलेगा मतलब कि जो पच्छी में उत्र प्रदियस है और पूर्वी उत्र प्रदियस दोनों को आपस में connect कर देगा गंगा एक्सप्रेस वे और इसकी लंबाई कितना है तो 594 किलोमेटर इसकी लंबाई है तो गंगा एक्सप्रेस वे यह छे लेन का होगा इस भविस में जो है आठ ल जुड़ापूर डान्टू गाओं पर आपके समाथ होगा उसे बोल सकते हैं कि यह कहां से कहां तक बनेगा तो मिर्ट से परियाग राज तक ठीक है मिर्ट से परियागर राज तक होगा गंगा एक्सप्रेस वे और किसके दोरा इसे बनाया जा रहा है טो उत्र independent expressवेश ओद दो कि विकास प्राधिकरहिस का मुडल एजेंसी भी है उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि गंगा एक्सप्रेसवे जो है उत्यर प्रदिश के 12 डिस्टिक्स से होकर गुज़रेगी इस नूट कीज़ेगा जो आपके पुर्वांचल एक्सप्रेसवे था कितने डिस्टिक् गंगा एक्सप्रेसवे है यह 12 डिस्टिक्स से होकर गुज़र रहा है तो मेरेट तो को पता है और उसके बाद परियागराज दो तो पता है उसके बाद हापूर बुलंत सहर अम्रोहा संभल बदायू साजहापूर हर्दोई उन्नाव राइबरेली परताप गड़ और परि पति कंद्रिमान किया जाएगा जो गंगा एक्सप्रेसवे इस पर कितना खर्च हुआ है तो इस पर 36,200 कुलो रुप्या खर्च हुआ है जमीन को लागत लेके जो जमीन खरेंदे में पैसा खर्च हुआ उसे भी जोल लिए गिया है और जो बनाने में कोस्ट आया उसे भी लिए गया है तो दोने मिला कि आपके 36,200 कोस्ट आपके खर्च होगा उसके बाद नेक्स्ट है कि पूर्ण रूप से निर्मित होने के पहस्चाच जो है गंगा एक्सप्रसवे उत्रे परदेश का सबसे लंबा एक्सप्रसवे बन जाएगा आपको बता चुके और जो गंगा गंगा एक्सप्रसवे के निर्मान भी आपके परिस्तावित है कि जो गंगा एक्सप्रसवे उसके आज-पास जो है और इससे छेतर के समाजिक आर्थिक विकास को भी आपके प्रोसान मिलेगा तो जितना भी आपके समंधित जो एक्सप्रेस वे हैं उनसे समंधित पॉइंट था सारे पॉइंट को डिसकस कर लिया गया है आपको वीडियो कैसा लगा उसके बारे में कमेंट करके जरूर बताईएगा थैंक्यू